आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हज़ार गुणों से भरपूर एक लड्डू की रेसिपी बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है एंड ठंड में जितनी भी आपको प्रॉब्लम्स होती है, जैसे कमर दर्द, जोड़ों की दर्द, सभी से आपको राहत देगी एंड बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो बस चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सो, उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है पैन और इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच इतना घी। घी का इस्तेमाल करना अच्छा टेस्ट आएगा। और इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पर लिया है सूखा नारियल, काजू, बादाम और साथ में ही छुहाड़ा। आप कोई दूसरा भी ड्राई फ्रूट इस्तेमाल कर सकते हो। और जब हल्का सा भून जाए तो ऐड कर देंगे यहाँ पर ग्रेट किया हुआ ड्राई कोकोनट। तो यहाँ पर मैंने एक नारियल लिया है, मतलब एक साबुत नारियल में थोड़ा नारियल को कट कर दिया था एंड बाकी को ग्रेट कर दिया था। तो आप इस तरीके से इस्तेमाल करना। एंड बस सभी चीज़ों को एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे लो फ्लेम पर, ताकि अच्छा से क्रंच आ जाए। तो बस अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ एक प्लेट में। एंड सेम पैन में ऐड कर रही हूँ आधा कप इतना मखाना, इसे भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। एंड इसे भी ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ एक दूसरे प्लेट में। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर पैन में लिया है एक बड़ा चम्मच इतना घी। एंड जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तो यहाँ पर ऐड करेंगे गेहूँ का आटा। तो मैंने टोटल एक कप गेहूँ का आटा लिया है, तो इसे अच्छे से हम यहाँ पर भून लेंगे। एंड इस लड्डू को बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है, एकदम कम खर्चे में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हो। तो बस देख सकते हो यहाँ पर जो आटा है इसमें अच्छा सा कलर आना स्टार्ट हो गया। अप्रॉक्स आपको 10 से 12 मिनट का टाइम लग जाएगा आटा को भूनने में। एंड फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। तो चलिए हमारा आटा बिल्कुल भून कर तैयार हो चुका है। तो बस मैं आटे को ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक मिक्सिंग प्लेट में। आप एक बड़ा सा प्लेट लेना, सभी चीज़ों को उसी में ऐड कर देंगे। और साथ में ऐड कर दे रही हूँ भुना हुआ ड्राई फ्रूट। एंड जो मखाना था उसे दरदरा पीस कर ऐड कर रही हूँ। और आधा चम्मच इतना ऐड कर रही हूँ ड्राई जिंजर पाउडर, जिसे कि सोंठ का पाउडर कहा जाता है। और आधा कप इतना पिसी हुई चीनी ले रही हूँ। एंड आप चाहो तो गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच इतना घी। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, काफ़ी अच्छे से बाइंडिंग हो जाएगी। एंड बस इसका अब हम लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। बहुत सिंपल तरीके से बनकर तैयार हो जाता है। एंड आप एक दिन में दो लड्डू आराम से खा सकते हो। इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो बस ट्राई करो। एंड इस लड्डू को आप 15 से 17 दिनों के लिए किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। सो ट्राई करो एंड रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। एंड आपकी रेसिपी कैसी बनी वो भी मुझे ज़रूर से बताना। चैनल पर नए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हो नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।